क्विक रेसिपी में है आज veg kabab. किस चीज़ से बनाए हैं आगे हम देखते हैं दोस्तों। गारंटी है ये खाने के बाद आप मटन Chicken का कबाब खाना भूल जाओगे, इतना बढ़िया बना है।
Hi everyone, kitchen and tuk-tak की तरफ से आपको प्यार भरा नमस्कार।
दोस्तों यहाँ पे मैंने ले लिया है elephantfootiyum, 250 ग्राम लिया है। इसको ओल भी बोला जाता है, जिमीकंद बोला जाता है, नॉर्थ इंडिया में सुरन के नाम से फेमस है। विटामिन मिनरल से भरपूर है, इन दिनों खाया जाता है। और इसमें होता है कैल्शियम ऑक्सलेट, इसकी वजह से कई बार हाथों में खुजली जैसे होता है, इचिंग होता है, तो बेटर है Mustard oil आप हाथ में लगा लीजिए छिलका उतारने से पहले। दिवाली के टाइम पे ये ज़रूर खाया जाता है, माता लक्ष्मी का कृपा बनता है ये खाने से बोलते हैं। तो एक्चुअली गट बैक्टीरिया बहुत अच्छा होता है इसमें, तो पेट साफा बहुत अच्छी तरह से होता है, तो ये खाया जाता है। तो बड़े-बड़े टुकड़े में हम काट लेंगे और अच्छी तरह से धो लेंगे। कुकर में मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा पानी डालेंगे। और पहले ही बोला इसमें कैल्शियम ऑक्सलेट होने की वजह से थोड़ा गले में भी प्रिकिंग सा थोड़ा सा खुजली होता है, तो इसलिए मैंने डाल दिया ये इमली। ये ट्रीटमेंट है, ये डालने से इसका आ, असर जो है बहुत कम हो जाता है। उबाल लिया है मैंने, 4-5 सीटी लगा लिया है। अभी ये इमली का पानी से अलग करके धो लेंगे और एक पोटैटो मैशर से इनको हम अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। एक ले लिया है बॉयल्ड पोटैटो और ये आलू को भी अच्छी तरह से हम मैश कर लेंगे इनके साथ और अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अभी एक प्याज मैंने चॉप करके डाल दिया है, थोड़ा सा डाल दिया है अदरक का पेस्ट और थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। इनमें से जो भी चीज़ नहीं खाते हो वो आप स्किप भी कर सकते हो। इन इंग्रेडिएंट्स का पूरा लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके चेक कर लीजिएगा। हल्दी का पाउडर डाला है मैंने, अभी एक चम्मच डाल दिया है नमक, वो भी अपने टेस्ट के अनुसार। अभी डाला है यहाँ पे बाइंडिंग के लिए चावल का आटा, ये ज़रूरी डालना है तो क्रिस्पी बनेगा। ये मैंने 3 चम्मच डाल दिया है ब्रेड क्रम्ब। अगर आप कोफ्ता बना रहे हो तो बेसन भी डाल सकते हो, लेकिन मुझे कबाब बनाना है तो ब्रेड क्रम्ब डाला है मैंने। Green chilly डाल दिया है, आप खाते हो तो डाल दीजिएगा। डाला है खूब सारा धनिया पत्ता और ये है Red chilli flakes 1 चम्मच और लेमन का जूस खूब सारा इसमें डाल दीजिएगा, टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। अभी हम 1 चम्मच चीनी डाल देंगे और ये मैंने डाल दिया है Garam masala. अभी एक चम्मच धनिया को हम साबुत धनिया थोड़ा सा रोस्ट करके कूट लिया है और ये हम डाल देंगे। और ये हम डाल, थोड़ा सा Ground nut को और मूंगफली को ऐसे रोस्ट करके ये भी दरदरा सा कूट के, पूरा पाउडर नहीं, दरदरा सा कूट के हमने डाल दिया है। टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा, देखने में भी अच्छा लगेगा। और ये भी हम पूरा मिक्स कर देंगे और अभी दो चम्मच सरसों का तेल हम मिला देंगे कच्चा। और ये मैंने डाल दिया थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा ये Ajwain कूट हाथ में ऐसे मल के डाल देंगे और थोड़ा सा ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है और अच्छी तरह से अभी एक मिक्स कर डाल, मिक्स कर लेंगे। और अपना हाथ जगन्नाथ, अभी हाथ से ही इसको अच्छी तरह से मिक्स करना पड़ेगा। इसको एक मिक्स दे दिया है हमने। अभी अपने जितना बड़ा आपको कबाब बनाना है इतना ले लीजिए आप और ऐसे चम्मच के मदद से लेके ऐसे हथेली के बीच में रख के आप गोला बना के चपटा कर लीजिए और इसके साइड को इस तरह से आप एक, एक इक्वल शेप दे दीजिए। ऊपर के उंगली के हाथ मदद से आप दबाते रहिए और साइड में से ऐसे आप प्लेन कर लीजिए, उसको ऐसे एक फिनिशिंग दे दीजिए और इस साइज़ का बन गया है हमारा कबाब, है ना दोस्तों। इस तरह से हम साइड को भी ऐसे ऐसे लेके दूसरा भी बना लिया है और साइड में ऐसे फिनिशिंग डाल देंगे और हथेली के बीच में रख के ऐसे भी आप फिनिशिंग दे सकते हो तो बढ़िया सा एक शेप में ये आ जाएगा। ये देखिए कितना सुंदर हुआ है ना, देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। ये 250 ग्राम जिमीकंद से मेरा ये 12 बन गया है और ये एक छुटकू सा और एक बना है, तो ऑलमोस्ट 13 कबाब मेरा बनके तैयार है। ये मैंने एक लोहे का पैन ले लिया है भारी तले का और शैलो फ्राई करना है। थोड़ा सा तेल डाल दिया है और अभी इनको शैलो फ्राई करना है। उलट पलट के हम अच्छी तरह से उनको रेडिश सा बना लेंगे। कितना बढ़िया कलर आया है देखिए दोस्तों। उलट पलट के आप रेड कर लीजिए। आप चाहो तो डीप फ्राई भी कर सकते हो, बिल्कुल नहीं खुलेगा। ब्रेड क्रम्ब डाला है ना हमने तो बिल्कुल नहीं खुलेगा। और साइड भी हिला डुला के उनका साइड से भी आप अच्छी तरह से उनको सेक लीजिए। इसलिए थोड़ा सा भारी तले का तवा ले लिया है मैंने। हो गया है अभी पूरा क्रिस्पी हो गया है, उठा लिया है मैंने। और अभी थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा चाट मसाला से मैंने गार्निश कर लिया है। आप चाहो तो थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी इसमें ऊपर से डाल सकते हो।
ये लीजिए, आपका veg kabab तैयार है। मटन Chicken का कबाब आप भूल जाओगे, गारंटी है मेरी। और ये मेरा ग्रीन चटनी हमेशा तैयार रहता है, मेरा परम सुंदरी चटनी में आप चेक कर लीजिएगा। फटाफट मैंने ये ग्रीन चटनी निकाल लिया है और चटनी में डिप करके खाइए। वाह वाह, ग्रीन कलर देखिए, प्रिजर्वेशन भी मैंने आपको दिखाया है मेरे चैनल में। और ये देखिए अंदर से भी कितनी अच्छी तरह से पका हुआ है और ऊपर से कितना सुंदर क्रिस्पी हुआ है। कलर देखिए इतना बढ़िया लुक आया है, है ना दोस्तों। बढ़िया, आप भी बनाइए और खाइएगा दोस्तों, बहुत अच्छा लगेगा और है भी हेल्दी कबाब। दोस्तों मेरे चैनल अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब अगर रेड कलर का लिखा हो रहा हुआ आ रहा हो तो प्रेस कर दीजिएगा, अगर ब्लू आ रहा हो तो आपको दोबारा दबाने की ज़रूरत नहीं है। और साथ में बेल आइकन दबा दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए मेरा टुक टाक डीआईवाई सेक्शन में। दोस्तों दिवाली में बहुत सारे नए बर्तन तो आपने खरीदे होंगे, उसमें एक ज़िद्दी सा स्टिकर चिपका होता है, कई बार छुड़ाने चाहो तो आधा आता है आधा रह जाता है, और स्टील वूल के मदद से इनको छुड़ाओ तो स्क्रैच आ जाता है बर्तन में। तो ये आसान तरीका है दोस्तों, दो मिनट के लिए उनको गैस में बिठा के गर्म कर लीजिए। और इसके बाद ये देखिए आराम से ये नीचे का ग्लू इनका पिघल जाता है तो आराम से ये निकल आता है। और एक ये चिमटे के मदद से आप पूरा ये देखिए पूरा पूरा ऐसे पूरा निकल आता है, आधा वाधा नहीं रहता है। और कपड़े की मदद से ग्लू पोंछ लीजिए और इसके बाद अच्छी तरह से आप साबुन से साफ कर लीजिए, आपका बर्तन तैयार है, है ना। उसका ढक्कन में भी ऐसे स्टिकर लगा होता है, ढक्कन को भी आप उल्टा करके थोड़ा सा गैस के फ्लेम कम करके दो मिनट के लिए गर्म कर लीजिए। और इसका स्टिकर देखिए आराम से ये भी ऐसे निकल आएगा और पूरा निकल आता है, आधा वाधा टुकड़ा नहीं रहता है पार्ट में, है ना। बढ़िया आइडिया दोस्तों। हरे कृष्णा।